यहां पर हम बात करेंगे कैसे हम किसी exercise को kinetic chain movement की आधार पर हम उसको classify कर सकते हैं जब हम exercise को kinetic chain movement के according classify करते हैं तो हम इसको दो तरीके से classify कर सकते हैं जिसमें से पहला है open chain movement और दूसरा है close chain movement फसी मैं आपको एक बात और क्लियर कर दूँ जो kinetic chain movement होता है इस classification को जनरल लोग chain classification भी बोलते हैं इन वर्डिंग्स पर confused मत होईए दोनों सेम चीज होती है और kinetic chain movement के बारे में जानने से पहले आपको यह clear होना चाहिए कि kinetic chain क्या होती है kinetic chain के बारे मैंने पूरा complete एक वीडियो बनाया है उसका लिंक आपको नीचे description box से मिल जाए हो आप वहाँ से जरूर चक करें अभी आप simply सिर्फ इता समझ सकते हैं कि kinetic chain एक ऐसी chain होता है जहां पर किसी एक joint के movement के करण किसी दूसर joint पर effect आता है किसी दूसरे joint का movement होता है इस कुरी complete process को हम kinetic chain बोलते हैं यहां पर हमारे एक system दूसरे system से linked रहता है सबसे पहले हम बात करते हैं open chain movement के बारे में open chain movement ऐसे movement होते हैं जहां पर आपके limbs मतलब आपके हाथ या पैर इनको हम segment भी बोलते हैं और आपकी या body मतलब आपका या तो फिक्स रहता है तो इन सारे movement को इन सारे exercise को हम open chain movement बोलते हैं या open chain exercise बोलते हैं open chain movement ऐसे movement हुए जहां पर आपके हाथ पर free रहते हैं move कर सकते हैं आपकी body से दूर जा सकते हैं So, वो सारी exercise, सारी movement जहाँ पर ये दो condition apply होती है, तो इसको हम open chain movement बोलते हैं या open chain exercise बोलते हैं. चलिए हम इसको एक exercise की मतर समझते हैं. For example, जब आप leg extension परफॉर्म कर रहे हैं, leg extension machine में, तो यहाँ पर आप क्या करते हैं? आप leg extension machine में बैठते हैं अराम से, और यहाँ पर legs को उठाते हैं इस तरह से, जैसे आप clip में देख पार हो, यहाँ पर आपका knee joint move हो रहा है, यहाँ पर सिर्फ आपके legs move हो रहे हैं, लेकिन यहाँ पर आपकी जो upper body है, वो stationary है, fixed है, एक ही position पर बैठी हुई है, यहाँ पर सिर्फ आपके pair move कर रहे हैं, तो यह कौन सा movement हुआ हमारा open chain movement हुआ, इस exercise को हम open chain exercise बोलेंगे, क्योंकि यहाँ पर आपकी body fixed है, और आपके जो limbs हैं move कर रहे हैं, चलिए हम इसका एक और example लेते हैं, ताकि आपको और अच्छी तरह से clear हो जाए, for example, जब आप bicep cable कल perform करते हैं, तो यहाँ पर क्या होता है, जिसके आप इस clip में देख पा रहे होगे, मेरी यहाँ पर body fixed है, मैं एक जगा पर ही खड़ा हूँ, लेकिन मेरे हाथ move कर रहे हैं, ऊपर जा रहे हैं, नीची आ रहे हैं, so, जो मेरे limbs हैं, वो move कर रहे हैं, और मेरी जो tot show है, जो मेरी body है, वो fixed है, so, यहाँ open chain exercise हुई, हम अपनी daily life में भी बहुत सारे open chain movement perform करते हैं, for example, जब आप इस तरह से कंगी करते हैं, इस तरह से coffee पीते हैं, so, यह open chain movement का example लोगा, क्योंकि यहाँ पर आपके limbs move कर रहे हैं, यहाँ पर आपकी body नहीं move कर रहे हैं, आप ऐसे नाचते-नाचते coffee नहीं पीते हो, है ना, so, bottom line यहाँ कि open chain movements are where your body is fixed and your limbs moves, अब बात करते हैं, close chain movement के बारे में, close chain movement just opposite होते हैं किसके open chain movement के, close chain movement ऐसी movements होते हैं, जहां पर आपके limbs हैं, वो fixed रहते हैं, मतलब आपके हाथ pair fixed रहते हैं, लेकिन आपके जो यह body है, आपका जो यह torch है, यह move करता है, चले हम close chain movement को एक exercise की मदद से समाझने कोशिश करते हैं, ताकि आपको और अच्छे से clear हो जाए, for example, जब आप squad perform करते हैं, तो क्या होता है, यहां पर आपके जो pair है, वो fixed रहते हैं, वो एक point पे, एक surface से touch में रहती है, fixed रहती है, तो यह एक close chain movement का example हो, यहां आपके limbs क्या है, fixed हैं, और आपकी body move कर सकती है, चले हम एक और exercise की मदद से समझते हैं, for example, जब आप push-ups perform करते हैं, आपके जो यहांथ है, एक point पे fix रहते हैं, ground से touch में रहते हैं, surface से touch में रहते हैं, आपके pair भी ground से touch में रहते हैं, surface से contact में रहते हैं, और आपकी body कैसे move करती है, उपर नीचे, उपर नीचे, तो यहां किसी इसका example हुआ, close chain movement का, जो हमारी push-up exercise है, यह close chain movement वाली exercise है, so bottom line is that, close chain movement are the movements where your limbs are fixed and your body moves, so आज के वीडियो में तहीं, I hope आपको सारी चीज़े समझ में आ गए होगी, अब आपके लिए a homework है, homework क्या है, कि आपको बताना है कि यह 5 exercise कौन सी है, open chain movement है यह close chain movement है, तो पहली exercise है अपनी glute bridge, दूसरी exercise है, carve race, तीसी exercise है, अपनी lateral race, चौथी exercise है, bicep dumbbell curl और पांचवे exercise है, skull crusher, आपको इनका answer मुझे comment करके बताना है कि यह open chain exercise है यह close chain exercise है, so thanks for watching, stay healthy, stay fit, bye, चैहिए.